माइक टेस्ट ए बी बी वाई एक entrepreneur होने का मतलब क्या होता है आज देश में जहाँ startup, e-commerce, hyper local और YouTube जैसी चीज़े boom पर है तो अपने failures के लिए घर वालों को blame कर रहा है हर दूसरा इंसान आज खुद को एक entrepreneur claim कर रहा है लेकिन कौन होता है एक सच्चा entrepreneur कभी सोचा है यार एक entrepreneur वो इनसान होता है जो अपने 5 साल plan कर रहा होता है जब बाकी लोग अपने weekends plan करते है एक entrepreneur की जिद होती है कामयाबी एक entrepreneur की मजबूरी होती है कामयाबी एक entrepreneur का नशा होती है कामयाबी एक entrepreneur के जहन में बस एक ही बात होती है that I'll be successful, not immediately, but definitely उसको जलना पड़ता है, उसको लड़ना पड़ता है जिसके बारे में सोच के लोगों की फट जाती है उसको हर वो काम करना पड़ता है उस चीज को reality बनाना होगा जो बाकी लोग सुन के ही कहेंगे सलय ये तो हो ही नहीं सकता उस टाइम वो बोलेगा that I am possible अपने अंदर वो जजबा लेकर आओ वो बार बार गिर के उठने का जजबा वो जुनून कि जब वजूद के मिटने पे आए बात तो दिखा सको दुनिया को अपनी उकात क्योंकि जिसके सर पर होता है उसका हाथ किसमत भी हो लेती है उसके साथ वो या तो जीच जाएगा या कुछ नया सीख जाएगा जिन्दी में बस यही दो चीज़े तो होती है एक entrepreneur को ये वाद पता होती है कि उसके एरादों का कोई कुछ उखाड नहीं सकता वो कुछ नया सीख जा लेकिन कभी हार नहीं सकता जिस टाइम क्योंकि जिस टाइम उसको लगा कि वो हार चुका है गेम ओवर वो एक्शन लेगा जब दुनिया सोचती रहेगी वो काम्याब बनेगा दुनिया बस बाल नोश्ती रहेगी वो कुछ बड़ा सोचने की जुरुरत करेगा जब बाकी लोग 9 to 7 जॉब के जाल में फसे रहेंगे वो सैक्रिफाइस करेगा जब दुनिया EMI पे iPhone 7 लेने का प्लान करेगी वो बिना salary के बिना रुके काम करेगा जब दुनिया saving करकर अपनी EMI भरेगी वो अपने competition को analyze करेगा जब दुनिया Tinder पे right swipe करेगी वो अपना business plan लिखेगा जब दुनिया Babu I love you अपने phone पे type करेगी वो अपनी किसमत का राजा होगा अपने vision का गुलाम होगा दुनिया उसको देखके motivate होगी क्योंकि एक दिन उसका भी नाम होगा बोलता उसका काम होगा सबकी जुबां पे बस सलाम होगा Lamborghini Aventador होगी उसके पास हर एक एश और राम का इंतसाम होगा जीफ और girlfriend नहीं जीफ और goals होगी उसकी priority हमेशा भूखा कभी satisfy नहोने वाला चाहे कुछ भी हो जाए कभी नहीं रुकेगा वो criticism और negativity को fuel बना के use करेगा अपने अगले targets की गाड़ी को start करने के लिए अच्छे वक्त में विनम्र दुनिया को बदलने के लिए बेसब्र, सचिन बंसर, कुनाल बहल विजय शेखर शर्मा रितेश अगरवाल भावे शगरवाल इन सब को पता था कि साला एक दिन किसमत चमके गया और जब चमकेगी तो सब के तोत्ते उड़ जाएंगे ये कार देख रहे हो ये है मेरी dream car आज कल जब लोग 4-5 लाख रुपे की बैटके खुद पर अभिमान करने लगते है न और रिक्षे वालो और आटो वालो के सामने दोस जमाते है इस गाड़ी कीमत 5 करोड है और मुझे confidence है that very soon I'm gonna own this car I'm gonna drive this car लोग बाते करते हैं मैं करके दिखाऊँगा दिल्ली की सड़कों पे इस गाड़ी को दोड़ाऊँगा क्योंकि देखे थे जो सपने आज उनके करीब हूँ खुद ही बनाया मैंने वैसा नसीब हूँ सबने कहा impossible है यार सोच लिया मैने अब मैं हूँ तयार लोग क्या कहेंगे कपूर साब क्या सोचेंगे देख के जुनून मेरा अपने बाल नोचेंगे बनूंगा कामियाब हम मन में फिशवाश है आलस से हूँ दूर बस जीतने की प्यास है कुछ आस है ये खास है बस जीतने की प्यास है अब मन में न गुरूर है इगो भी कोसो दूर है एटम्स मेरे सारे जलने पे मजबूर है अब मैं क्या करूँ इसमें मेरा क्या कुसूर है बस स्लो नहीं होना मुझे मनजिल थोड़ी दूर है जी यां दोस्तों मनजिल थोड़ी से दूर है और सिफ खुद के लिए नही y आपने इंडिया गरेट बनेगा ना क्योंकि हम यूट्स में ही वो ताकत है कि इस देश को इस प्रिटफी का सबसे बेस्ट बना सकते हैं तो इस वीडियो को जितना हो सके भाई जितना हो सके दबा के शेयर करो चाहे तो अपने चैनल पर रही अपलोड मार दो भाई मुझे कोई फरक नहीं परता है मैं कोई कॉपिराइट क्लेम करने नहीं आने वाला और बस लास में यह गोलू हूँआ कि विश्यू अल्द वाल्स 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 वाल्स